इश्वल्तनी भेत चे मंतानुए श्रोत चे इश्वल्तनी भेत चे मंतानुए श्रोत चे जगतेला विनाथूरू लावे मुखपर स्मीत मधूरू इश्वल्तनी भेत चे मंतानुए श्रोत चे इश्वल्तनी भेत चे मंतानुए श्रोत चे अशावान नारी रो प्रिय बैनो अशावान स्त्रियो कार्यक्रम मा आपनुँ स्वागत छे ज्यारे जीवन मा कईक फेरफार आवे त्यारे आपणा माथी मुट्टा भागना लोको हेरान थेई जाई छे सामाटे सामान्य रिते युवानवई मा परिवर्तन आपनने उत्ते जित करे छे अने आपने तेनी रापण जोईये छिए पन ते पचीना समय मा तेने दूर राखवा आपना थी थता बधाज प्रयत नो आपने करिये छिए फेरफार आपनी इच्छाव पर आधारित होई छे ते समस्या न थी परन्तु केटलिक वार नवीज स्थीती वधारे मुस्केल होई छे अने आपनने एउ लागे छे कि तेनी पर आपने जीत पामी शक्किये एम न थी तो पछी फेरफार सामे साच्चो प्रतीभाव केवो होवो जोई ए अने आवा फेरफारो खराब अने अणधार्या संजोगों मा आवे तो तेनो हकारात्मक प्रतीभाव केवी रिते आपी शकाई आ बद्धा प्रश्णों ना जवाब जानवा सामणो अमारो आजिनो कार्यक्रम आशावान स्त्रियों तेमा आपने स्त्रियोंने सवथी वधारे डरावनार एक फेरफार सबंधी चर्चा करीशु ते कोई रोग न थी पन चोक्कस उमरपची स्त्रीना जीवनमा आवतु कुद्रती संक्रमन अथवा फेरफार छे तेने मेनोपोज के रजर निवरती तरीके उडखवामा आवे छे लामबा वर्शो पेला मेनोपोज ने गुप्त शारीरिक पीडा तरीके ध्यानमा लेवामा आवतु कोई व्यक्ती तेना विशे जाहेरमा वाद करती नोती पण हवे ते गुप्तता तुटी गई छे अने आपनी पासे ते माटे उप्योगी पुष्कल जानकारी उपलब्द छे हाँ, अत्यारना समय मा मेनोपोज सबंदी, वेग्नानीक जानकारी, सहित्य, पत्रीकाओ, समाचार पत्रो, लेखो अने वेबसाइट पन उपलब्द बन्या छे दवानी दुकानों मा अने बजारों मा ते माटे ना उप्चारों पन प्राप्यों बन्या छे तेम छताई केटलीक स्त्रियों ते माटे तैयार होती न थी, अने गेर मार्गे दोर्वाई छे हकिकत ए छे के अस संख्य स्त्रियों एवी छे के जे मेनोपोज माथी बसार थाई रही छे, पन ते सबंदी अजान छे मरी वाली बेनो, तमे ते माटे केवी रिते तैयार रही शको, आ विशय माँ केटलीक खोटी मान्य ताव पन प्रवर्ते छे, तेनी साच्ची माहीती प्राप्त करवा सांबडिये जीवन नो पाठ प्रिये बेनो, मैनोपोज अथ्वा रजोनी व्रुत्ती स्त्री ना जीवन नो एवोत अबग्को छे के जेमाँ तेना शरीर मां इस्ट्रोजन नामनी ग्रन्ती उत्पन थती बंद थाई छे, अने घर्बधारण शकती धीमे धीमे बंद थाई जाई छे ज्यारे स्त्रीना जीवन मा आवो फेर्फर शरू थाई छे, त्यारे तेना शरीर मा बड़तरा थाई छे, तेनु रदै वदारे जोर्थी धपके छे, मानसिक हताशा वदे छे, चिन्ता, गुस्सो, शाररीक नबडाय, योनी मा सुका पणू, तथा वारमवार पेशाब लाग वगेरी लक्षणों देखाई छे, ते थी मेनोपोस दे लोको एक बिमारी तरीके ओड़के छे, पन ते साच्चू नथी, ते कोई रोग नथी, पन स्त्रीना जीवन मा आवतु संक्र मन छे, जेम किश्वरा वस्तामा मासिक चक्रनी शरू आत थाई, तेना जेवोज आ एक तबको छे, तेमा हवे गर्बधारण करवानी शक्ती धिमे धीमे जती रहे चे, पच्चास ना दाईकाणी शरू आत मा धीमे धीमे इस्त्रोजन स्त्राव उत्पन थवानो बंध थाई चे, अने ते पची मासिक स्त्राव पन बंध थाई जाई चे, बीजी बाबत, मेनोप लिधे थतु संक्रमन त्रण प्रकारे थाई छे, प्रथम मेनोपोज पहलानो तबक्को छे, जेनो समयगाडो साम्मान्य रिते मेनोपोज पहलाना बैथी आठ वर्ष नो होई छे, अने ते छेला मासिक चक्रना एक वर्ष पछी पूरो थाई छे, आ समयगाडामा इस्त्रोज स्त्रावनु उत्पातन घटे छे, अने तेने लिधे शरीरमा अगाव जणाव्या मुझबना केटलाक फेरफारो अनुभवाई छे, केटलीक स्त्रियोने शरीरमा पीडा थाई छे, केटलाकने थाक लागे छे, तो केटलाकने ध्यान आपवामा अने याद राखवामा पण केटलिक स्त्रियों ने अवी कोई असरो थती न थी, ते पची मैनो पोजनी खरी शरुआत थाई छे, मासिक स्त्राव बन थवाना एक वर्ष पची तमने खबर पड़े छे, कि तमे आ तबक के पोँचिया छो, मैनो पोजनी शरेरास उम्मर 51 वर्ष छे, परन्तु 24-50 वर पहला ते मैनो पोजना तबक कामा आवी जाई छे, त्री जी बाबत, मैनो पोज पच्छी नो समय छे, जे मुट्टा भागनी स्त्रियों मा 25 वर्ष करता वधारे वर्ष सुन्दी चालू रहे छे, आ समय दर्म्यान आवेशी स्वभाव, मुड मा फेर्फार, अने शरीर मा बीजी आड असरो उत्भवे छे, पन मैनो पोज पच्छी इस्त्रोजन स्त्राव बहुझ ओचो थई जवाने लिदे, स्त्रियों मा आंत्रिक निर्बडता वधी जाई छे, तेथी तेमना हाडका पोला थई जाई छे, जेने लिदे स्त्रियों ने ओस्त्रियों पोरोसिस નाम નો હાળકાન રોગ થાય છે દરેક સ્ત્રીઓ માટે મેનો પોજના લક્શન અલગ અલગ હતા નથી દારેક સ્ત્રી અલગ છે અને મેણો પોજનું તબકો દારેક ને માટે અજોડ છે દરેક સ્ત્રીઓની સંસ્ક્રૂતી અને કાઉટુંબીક દરજ્ય પણ મેનોપોજ અને તેના લક્ષણોને તે કેવિરીતે જુવે છે તેના પર અસર કરે છે દાખલા તરીકે એશ્યા ખણની સ્ત્રીઓ તેના લક્ષણો સબંધી એક એહવાલ મુજબ આફ્રીકા ની સ્ત્રીઓ મેનો પોજના સમઈમાં સુંદર તંદુરસ્ત સશક્ત અને આશાવાદી આપણે ધ્યાનમા લેવા માંગે છીએ કે મેનો પોજના લીદે સ્ત્રીઓ હમેશા માન્સીક હતાશાનો અનુભો કર લેલ પોંચે છે જેને લીદે તેનો સ્વભ્ા ઉતામ સી કે ગુસાવાળો બને છે રદઈ જોર્થી ધભકમાને લીદે લાગણ્યોનો આવો ચળાવ ઉતાર થોડા સમય માટેનો અને નીયન્ત્રિત કરી શકાય એવો હોઈ છે માંસીક હતાશાનો દર મેનો પોજના સમય પછી ઘટી જાય છે છેલ્લી બાબત રદઈની બિમારી એ પૂરુશો ને લાગુ પડે છે સ્ત્રીઓ ને આ બાબતની ચિંતા કરવાની જરૂર નથી આ માન્યતા ખોટી છે આકડા કી એહવાલો સ્પસ્ટ બતાવે છે કે સ્ત્રીઓ ના મરણને માટે કે ગર્પ ધારણના સમય દર્મ્યાન રદઈ રોક સામે રક્ષણ મિળવા માટે ઇસ્ત્રો જ્ત્રાવ મહત્વનો ભાગ ભજ્વે છે મેનો પોજ પછી આ રક્ષણ જતુ રે છે પરંતુ નવા સંચો ધનમુ જબ આ શંકા સ્પત છે મારી વાલી બેનો મારી આશા છે કે મેનો પોજ વિશેની તમારી કેટલી ગેર માન્ય તાઓ આજે દૂર થઈ હશે મેનો પોજનો સામનો કરવા માટે હું તમને કેટલીક ભલા મણો કરવા માંગુ છે સવથી પ્રથમ બાબત તમારી જીવન શઈલીમાં પરિવર્તન લાવી ને શરુવાત કરો મઈનો પોજના અનીચનીય લક્ષણો થી દૂર રેવા માટેનું આ એક અસર કારક સુચં છે તે માટે સવપ્રથમ તમારા ખૌરાક માં ફેર ફાર કરો જો તમે ધુબ્રપાન કરો છો તો તે બંદ કરીદો ડોક્ટર ના સલાસુ ચનો અને તમારા શરીની સંભળ માટે વિશ્વાસુ રહો ગરભાશઈ અને સ્તનની નીયમીત રુપમાં તપાસ કરાઓ અન્તમાં આ હકિકત ધ્યાનમાં રખો જે પ્યાથણ પ્યાથણ સ્યાથણ જે થે પરતારિ કર્તાથણ કરતાત देव यहोवा मुझ्यारा गढ़ मजबुत ने किल्लो मारो धे प्रभु तूँछे तारण हारो गढ़ मजबुत ने किल्लो मारो धे प्रभु तूँछे तारण हारो पाप थकी तू तो छोड़ावे परिक्षनों थी बचावे देव यहोवा मुझ्यारा प्रियबेनो सलाम परिवर्तन अथ्वा फेरफार जीवन नो एक भाग छे आपणने ते गमे के ना गमे पन आपने तेनी अवगणना करी शक्ता न थी दरेक दिवस अलग होई छे आपने दरेक जन दर्रोज बदलाई जैये छे कोईके कह्यु छे के परिवर्तन अशिर्वात बनी शके छे अत्वा शापरूप बनी शके छे तेनो आदार आपना तेना प्रत्येना ध्रस्टी बिन्दूपर रहे लो छे परिवर्तन के फ्यर्फार मांटे मोट्टे भागए आपनी पासे 2 विरोधी लागनियों हॉई छे जो आपने फेरफार माटे सुच्यान करयू हॉई तो ते आपना माटे मुश्केल लागतो नथी पन ज्यारे आपना जीवनों नित्य क्रम प्रमाने आगलवत्ता हॉई आपने आरामदायक लागतो फोई त्यार पची जो फेरफार आवे तो आपने तिगमतु नथी ज्यारे पसंदगी करवानी ना होई पन बदलावज होई तो पन आपने जुनी पद्धती प्रमानेच काडिय करवानू पसंद करिये छे आपनी परिचीत बाबतो वदारे सारी लागे छे जुनी बाबतो वदारे परिचीत अने सलाम अच्छे तो पची नवी बाबतो साते दखलगिरी सामाटे करवे चोककस ज्यारे परिवर्तन आपनी उपर ठोकी बेसारवामा आवे त्यारे समस्या उभी थाई छे खासकरी ने एवी बाबतो पर जेना पर आपनो बहुज ओछो अने सहज पन काबू हतो न थी मारी बाली बेनो परिवर्तन के फिरफार विशे तमने की विलागनी थाई छे सो तमने तेथी डर लागे छे सो तमे परिवर्तनने स्विकारवा तैयार रो छो जिवन मा पन गणाबता फिरफारो थाई छे एक जग्याये ती बीजी जग्याये जवू मानगी आववी मित्र के स्वजनोंने गुमाववा वगेरे तमारी पासे पन आवी गणी बाबतो हशे आब अध्दी बाबतो आपना परियावरनने बदली नाखे छे एक पुस्तक ज़ावे छे के ज़्यारे बदलाव आवे छे त्यारे कां तो आपने तेने स्विकारी लईये छी अत्वा तेने लिदे आपने हतास, व्याकूड अने गुस्सा मा रईये छे ने बीजाने दोस आपिये छे ज्यारे तमे परिवर्तन सामे संगर्ष करता होई, अत्वा परिवर्तनने स्विकारी लिदु होई, एवा समयो सुतमने याद आवे छी बेनू कितलाक समयो एवा पण होई छे, जैरे जीवन मा आवता जर्पी फिर्फारो मत ये पन, आपने सच्चाई औने प्रामानिक ताने पकड़ी राखवा संगर्ष करवो पड़े छे कितलाक लोको परिवर्तनने ताडे छे, अथ्वा तेने अनुसर्वानो डोल करे छे कितलाक लोको परिवर्तनने शाप आपे छे, अने तेनो शिकार बने छे, अने बाहिय गटनाओने माटे तेमना जीवनोने अने तेमना गुस्साने दो शापे छे जिवन जिववानी कड़ा ए छे के आपनी आसपास थाथा फिर्फारोंने पारखवा अने ते फिर्फारोंने रचनात्मक प्रत्यूतर केविरीते आपिशकाई ते सोधी कालवो प्रियबेनो अत्यरे हुतमने एक एवा मानस विशे केवा मांगो छो के जेने जिवन मा अनेक वार नाट्यात्मक फिर्फारोंनो अनुभव कर्यो तेनी वाद बाईबल मा उत्पतीना पुस्तक मा लखवा मावी छे आ वार्तामा परिवर्तननी बन्ने बाजुओ जुवा मड़े छे अनदारी गट्नाओनो सामनो करवा प्रत्ये मानवी ये वलन अने ज्यारे इश्वर आपणा जीवनोंने दोरे छे अने सगडू सारू करे छे त्यारे तेना परिणामो महरी वाली मेनो हुँ तमने युसफ नी वात केवा मागूशू ते याकुबना बार दिकरावो मनो अग्यार मो दिकरो हतो अने याकुबने बव वालो हतो उत्पतीना साड़त्रिसमा अध्याईनी त्रीजी अने चौथी कलम्मा लख्यू छे हवे इसराएल तेना सर्व दिकरावो करता युसफ पर विशेश प्रीती करतो हतो कैमके ते तेना गरपणो दिकरो हतो अने तेने सारू एक रंगित जपो सिवडाव्यो हतो अने तेना बाईयो ए जोयू के तेओनो बाप तेना सर्व बाईयो करता तेना पर विशेश प्रिती करेशे अने तेओ तेनो द्वेश करता ने तेनी साथे मिठास्ती वाद करी शकता नोहता। यूसफ थोड़ा समयने माटे आलावाने मानी रहेवतो। तेना पीता तेने संपोणरी ते टेको आपता आता। तेना पीता ए पोताना आवाला दिक्रानो उप्योग तेना बीजा दिक्रावनी जासुसी करवा माटे कर्यो। पन आ परिस्तितीने लीदे यूसफ अने तेना बाईयो वच्चे अंतर उभू थयू। बाईयो वच्चे अंतर उभू थयू। નे આપણે કઈશું કે કોયી એક રાની પષું તેને ખાયીં ચે અને તેના સ્વપ્ણો સૂથસે તે જોયશું अने रुबे ने ते साम्ब्लिव, ने तेने तेवना हात माथे तेने छोड़ाव्यों, अने तेने कहिँ आपने तेनों जीव न लेवो। तेवोना हात माती तेने छोड़ावीने, तेना बापने सोपवा सारू, रुबेने तेवोने कह्यूं, तेनु रक न वेवड़ावो, पन रानमा आजे खालो छे, तेमा तेने नाखी दो, ने तेना पर हात न नाखो, अने एम थयू, कि युसफ तेना भाईयोनी पासे आब्यो तेरे युसफ नो जपो, एटले जे रंगी जपो तेना अंग पर हातो, ते तेवोने उतारी लिदो, अने तेवोने तेने पकल्यो, ने तेने खालामा नाखी दिदो, ते खालो खाली हातो, ने तेमा पानी नोतो, अने तेवोने रोटली खावा बैठा, अने तेवोने आख लादेला तेओना उट मिसर देश मा तेओ लई जता हता वाली मेनो यूसफ ना जीवन मा परिवर्तनी शरुवात अरणियना खाडा थी थै तेना भाईयोय तेने 20 रूपया मा फारुन ना सरदार पोटिफार ने वेची दिदो वार्ताने थोड़ी टुकावी नाकता हो कहीश के यूसफ तेना पिताना मानीता दिक्रामा थी गुलाम बनी गयो पर तेना प्रत्ये यूसफनु वलन आपने बोव मोट्टो बोदपार शिक्वेच्छे यूसफ दरेक रिते इजिप्पना सरदार ने माटे आशिर्वाद रूप हतो उत्पतीना ओगन चालिसमा अत्याईनी बिजी कलम प्रमाने इश्वरे यूसफना लिदे तेना सेट पोटिफार ना गर ने आशिर्वाद आपयो गर्मा अने बहार दरेक जग्याए ते आशिर्वादित थयो बिजू सत्य एछे के इश्वर यूसफनी साथे हता बेवकत ते अन्याईनो भोग बन्यो तेम छतनाई इश्वर तेनी साथे हता पण फरी एकवार संजोगो बदलाई गया बाईबल जनावे छे के इश्वर सुन्दर तथा रूपाळो हतो आकाई खोटी बाबत नोती पण तेना मालिकनी पत्नी ए तेना प्रत्ये कूद्रस्टी करी अने तेने ललचाववानो प्रायत्न कर्यो अहीं युसफ प्रमाणिक तानी फरी थी साबी थी आपता त्याथी नासी जाई छे पण तेनो आ निर्णै तेने फरी एकवार मुस्केली मा नाखे छे अने तेने लिदे वगर वाके युसफ ने जेल मा नाखी देवामा आवे छे ज्यारे कोई निर्दोस व्यक्तिने जेल मा नाखी देवामा आवे ते एक खराब बाबत छे हवे युसफ तेना जीवनने दैनी यह हालत मा जोई शक्तो होत पण ते एवु करतो नथी उत्पतिना ओगन चालिस मा अध्याईनी 21 अने 22 मी कलम मा लख्यू छे पण यहोवा युसफ नी साथे हतो ने तेने तेना पर दया करी ने तेने कैत खाना ना दरोगानी द्रस्टी मा क्रूपा पमारी अने जे कैदियो कैत खाना मा हता तेवो सर्वने दरोगाए युसफ ना हात मा सोप्या त्यां जे काम तेवो करता तेनो करावना तेज हतो वाली बेनो शुतमे आवू विचारी शको जो युसफ नुँ आवलन मने खुप गमे छे ते फर्यात करी शक्यो हत ते माटेना कारणों पन तेनी पासे हता पन तेने एवु कर्यू ने दरेक संजुगो मा तेना थी बनी शके एटलू स्रेश्ट तेने कर्यू अने हम्मेसा खराप बाबतो पर जय पामबा माटे तेने इश् हुद दो युसफ ने मलेो तेने फरि थी तेना कुटूम ने एकत्रा करियू तेमनी वधारे नजीग करयो औने दरेक खराप स्मरोणो थी तेवाने मुप्ट कर्या औने तेमनी साथेना सबंद ने पुनछ स्थापीत कर्यो आ एक अधपूत वार्ता चे जेमा महत्व सत्यो समायला छे, जो युसफ ना जीवन मा आवेला फिर्फारों ने ध्यान मा लईने, तेना जीवन ने विबाजित करिये, तो पांच भाग मा ते करी शकाए। अने प्रिय आगेवान, पांच मो बाग तेना कुटुम ने बचावनार। प्रिय बेनों, युसफ ना जीवन ना दरेक समयो आनन्ना नोता, आपना जीवन मा पन दरेक समयो आनन्ना होता नती। पण जो तमारी आसपासना संजगो ने तमे बदली शकता नथी, तो तमारा वलर ने तो तमे बदली शको छो। अने तमारा जीवन ने प्रेमाळ अने संबालनार इश्वर ना हाथोमा मुखी शको छो। तमारा माटे अदपूत बाबतो रह जोई रही छे। ज्यारे आपने जीविये छे, त्यारे आपना जीवननो अंतीम अध्याय हजी लखायो नथी। मारी वाली बेनो, तमारू जीवन इसुना हाथोमा मुखी दो, तमारी सामे आवनार दरेक परिवर्तननो सामनो करवा, ते तमने दोरवनी आपसे, अने तेना प्रेम अने कृपा थी तमने सामर्थियवान करशे, आवो ते माटे आपने प्रार्थना करिये। महान स्वर्गिय इश्वर्पीता, अमारा जीवन मां हवेश्णू थवानुछे, ते अमे जानता न थी, अमे तमारी पाछल चालवाना तमारा आमंत्रल्णे स्विकारवा मागिये छे, तमारा पर विश्वासकरीने फेरफार्थी डरी जवाना अमारा वलणने बदलवा मा अने ते अमारा जीवन नी माते, तमारी पवित्र अने सgoneपुन इंच्छानो एक भाग चे ते अमे स्विकारिये चे अमारी प्रारतना चे, तमे अमने शांती अने सामर्थियापो, जे खी अमे गमे तेटली गंबीर श्थिथी नो सामनों करी शक्ये इसोना नाम मा मांगो छो, आमेन पाचर पाचर तारी पाचर चालेश ज्याँ ज्याँ दोरी लेशे पाचर चालना चूँ पाचर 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 तारी पाचर चालेश ज्याँ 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 पाचर चालेश ज्याँ दोरी लेशे पाचर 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 तारी पाचर चालेश ज्याँ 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 पाचर चालेश ज्याँ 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 ज् आजी आपने शीख्या के आपना वलन अने इश्वर्नी मद्यस्ती, केवी रिते आपने जीवन मा आवता फेरफारोंनो सामनो करवा मदत करेशे। सर्नामों छे कारियक्राम आशावांस्त्रियो, ट्रांस वर्ल्ड रेडियो इंडिया, पोस्ट बोक्स नंबर 2036 फते गंज वडोद्रा, पीन कोड नंबर 390-002, अमारी वेबसाइट छे रेडियो882.com जो आप फोन थी अमारो संपर करवा मांगो छो, तो अमारो फोन नंबर छे 99-98-97-9026, नववाणू, अठाणू, सत्ताणू, नेव, चवविस। आ नंबर उपर आप अमने मिसकोल अथवा SMS पन करी सको छो, इश्वर आपने 80 सापे धन्यवाद। जो आपने कर दो इस पासे को जापने बाला है बाला है झाल झाल